Hello friend, welcome to my channel green life. आज मैं आपसे शेयर करूँगी ऐसे प्लांट के बारे में फ्रेंड, जिसका फ्लावर अगर ज़मीन में गिर भी जाए फिर भी वह देवी देवताओं पर चढ़ाया जाता है। इसका नाम है फ्रेंड पारिजात, जिसे हरसिंगार भी कहते हैं। इसका फ्लावर फ्रेंड सितंबर से शुरू होता है फ्लावरिंग करना और कम से कम यह नवंबर तक हेवी फ्लावरिंग करता है। यह बहुत ही बढ़िया फ्लावर है फ्रेंड और इसका फ्लावर देखने में बहुत ही खूबसूरत होता है। यह शाम के समय इसका फ्लावरिंग होता है फ्रेंड, उसके पहले ये कलियाँ ही बनी हुई रहती है। देखिए फ्रेंड, मेरे <clears throat> गा, टेरेस गार्डन में कितनी सारी इसमें कलियाँ बनी हुई है। यह ऐसे तो प्लांट फ्रेंड बड़े साइज़ का होता है, लेकिन यदि आप गमले में इसे ग्रो कीजिएगा और कटिंग छटिंग करते रहिएगा तो यह फ्लावरिंग पोट में भी अच्छी तरह से करता है। इसे इसकी वेल्डन मिट्टी बनाइएगा और समय समय पर इस पर फर्टिलाइज़र देते हुए रहिएगा। इसकी पत्तियों को देखिए फ्रेंड, थोड़े बड़े साइज़ का और रफ होता है। आप इसको छुइएगा फ्रेंड तो एकदम खुदरा लगेगा। इसकी पत्तियों का भी फ्रेंड बेनिफिट होता है। अगर किसी के जोड़ों में दर्द या फिर किसी प्रकार के हड्डियों में दर्द होता है तो इसकी पत्तियों से गर्म करके सेकने से या इसका काढ़ा बना के पीने से बहुत ही फ़ायदा होता है। अयोध्या में फ्रेंड हमारे माननीय प्रधानमंत्री इसी पौधा का पौधारोपण किए थे। इसके फूलों को देखिएगा फ्रेंड, देखिए दिखने में कितना ही खूबसूरत है फ्रेंड। अभी मैं आपको दिखा नहीं पाती हूँ, क्यों पा नहीं रही हूँ फ्रेंड, क्योंकि ये शाम का समय खिलने वाला फ्लावर होता है और इसकी खुशबू बहुत ही मंद मंद होती है। और सुबह आप देखिएगा ढेरों फूल ज़मीन पे गिरे पड़े हुए रहते हैं। देखिए पीछे की तरफ यह ऑरेंज कलर का और आगे की तरफ ये वाइट कलर का फ्लावर होता है। इसे स्वर्ग का फूल कहता है। कहते हैं ये स्वर्ग से लाया हुआ प्लांट है। ऐसा कोई भी फ्लावर नहीं होता है फ्रेंड कि ज़मीन से उठाया हुआ भगवान को चढ़ाया जाता है, लेकिन एकमात्र ये ऐसा फ्लावर हो है जो ज़मीन पे अगर गिरा हुआ भी रहे तो उसे हम धो के ईश्वर को चढ़ा सकते हैं। लाइट की बात करें तो फ्रेंड इसके लिए सन सनलाइट की ज़रूरत होती है फ्रेंड, तभी इसमें अच्छी फ्लावरिंग करता है। और <clears throat> समय समय पर इस पर फर्टिलाइज़र देते ही रहिए, तभी इसमें ढेरों ढेर फ्लावरिंग होगी। इसमें आप बनाना पील्स या ओनियन पील्स अगर के लिक्विड इसमें डालिएगा तो इसमें बहुत हैवी फ्लावरिंग करता है। देखिए फ्रेंड, ये मेरे दो साल पुराना प्लांट है, लेकिन मैं इसकी प्रूनिंग करते रहती हूँ। अभी यह बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। शाम के समय मैं वीडियो नहीं बना पाती हूँ फ्रेंड, क्योंकि अंधेरा हो जाता है, इसीलिए मैं अभी इस समय चार बज रहे हैं फ्रेंड, अभी मैं इसकी वीडियो बना रही हूँ। और आप ध्यान दीजिएगा फ्रेंड, देखिए कुछ कुछ इसके कलियाँ खुल रही है। आपको ये वीडियो कैसा लगा फ्रेंड ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। Thanks for watching, happy gardening, bye bye.